इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी Monodose TZ 1000 mg, 125 mg injection is a combination medicine यह अनेक प्रकार के bacterial infection के इलाज के लिए दिया जाता है यह सूक्ष्म जीवों को बढ़ने से रोकने के लिए सूक्ष्म जीवों के खिलाफ लड़ता है और संक्रमन को अधिक फैलने से रोकता है Monodose TZ 1000 mg, 125 mg injection should only be administered under the supervision of a healthcare professional इस दवा को लेने के लिए कोई निर्धारित appointment न भूलें अगर आप बहतर महसूस कर रहे हैं तो भी इलाज का कोस पूरा किया जाना चाहिए इलाज को अचानक से बंद करना दवा की क्षमता पर असर डाल सकता है Some common side effects of this medicine are nausea, vomiting, diarrhea, indigestion, ETC अगर इन में से कोई भी side effect बढ़ जाते हैं तो आपको तुरंट अपने डॉक्टर से परामर्ष करना चाहिए अगर आपको किसी allergic reaction यानि की चिकते, खुजली, सूजन, सांस फूलना, आदिक का अनुभव होता है तो आपको तुरंट चिकित सकिय मदद लेनी चाहिए इस दवा को लेने से पहले, अगर आप किसी भी स्वास्थे समस्या के लिए कोई दवा ले रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए शराब पीने से बचें क्योंकि इस दवा से अत्यधिक बेहोशी हो सकती है आम तौर पर यह आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को प्रभावित नहीं करता है लेकिन यदि आपको नींदा आ रही है या चक्कर आ रही है तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए ठीक होने की रफ्तार बढ़ाने के लिए आपको पर्याप ताराम करना चाहिए साथ ही सेहत के लिए अच्छा आहार भी लेना चाहिए और खूब सारा पानी पीना चाहिए आपके शरीर पर इस दवा के असर को जानने के लिए आपका डॉक्टर कुछ लेबोरेटरी और डाइगनॉस्टिक टेस्ट के लिए कह सकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद